हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर यदि आप Indian Army या फिर किसी भी तरह की डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा, क्योंकि आपको पता है कि यदि आप Indian Army का फिजिकल निकाल लेते हैं उसके बाद उसमें रिटन एग्जाम भी होता है जो टोटल 50 प्रश्न के रहते हैं, ठीक है। और 50 प्रश्न में से 15 प्रश्न gk के रहते हैं और इसलिए आपका ये वीडियो इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर यदि आप 15 gk जो है उसमें नंबर उठाना जो आसान है। आप किसी भी वीडियो को यदि आराम से देखते हैं, आप नहीं भी जाते हैं कोचिंग वगैरह तो आपको आसानी से आप उन प्रश्नों को कर सकते हैं अगर यदि सारे वीडियो को आप देखेंगे तो। आपको बता दें कि इसमें से 15 में से यदि आप 8 का टारगेट इसमें रहता है, 8 का सही आंसर दे लेते हैं तो आपका तैयारी ठीक है, नहीं तो आपको थोड़ा सा और फिजिकल के साथ साथ रिटन एग्जाम के लिए मेहनत करने की आवश्यकता होगी। इसलिए हमारा जो वीडियो नंबर 36 है, अभी तक हम लोगों ने 35 वीडियो को कंप्लीट कर लिया है। आपने नहीं किया होगा तो प्ले स्टोर में जाइए, वहाँ से वीडियो को क्लिक करके जरूर देख लीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए। पहला प्रश्न देखिए, सिखों ने कुल्लू के पाल वंश से राजगद्दी कब छीन ली थी? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1840 ईस्वी में सिखों ने कुल्लू के पाल वंश से राजगद्दी छीन ली थी। देखिए बहुत सारे प्रश्न जो है इसमें हिस्ट्री, इसमें ज्योग्राफी और उसके बाद इकोनॉमिक्स वगैरह सारे प्रश्न जो है मिक्स प्रश्न रहते हैं। कभी कभार कोई सेट में इजी क्वेश्चन आते हैं, किसी किसी सेट में टफ क्वेश्चन आते हैं। तो आपको सब वीडियो अगर यदि आप देखिएगा तो ही आपको सारे प्रश्न जो है मिक्स रूप से आप देख पाएंगे, ठीक है ना, और समझ पाएंगे। अगला प्रश्न आपका है, हिमाचल प्रदेश में निम्न में से किस जिले में कत्था उद्योग केंद्रित केंद्रित है यानी कि स्थापित है? सही उत्तर होगा ऑप्शन ये कांगड़ा जिले में हिमाचल प्रदेश में कत्था का उद्योग जो है अवस्थित है, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है, तैमूर लंग ने किस वर्ष कांगड़ा पर आक्रमण किया था? तो देखिए तैमूर लंग जो था वो उन्होंने कांगड़ा पर आक्रमण करा था, वो किया था तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा कि तेरह सौ अंठानवे में तैमूर लंग ने कांगड़ा पर आक्रमण किया था। देखिए आपका अगला प्रश्न है, किस रियासत के शासक ने मुगल सम्राट जहांगीर की कांगड़ा का किला हस्तगत करने में मदद की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये नूरपुर। रियासत का नाम क्या था? नूरपुर था। और नूरपुर के शासक ने मुगल सम्राट जहांगीर को कांगड़ा का किला हस्तगत करने में मदद किया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, शाहजहां ने 1645 ईस्वी में नूरपुर रियासत के किस नरेश को बलख के उज़्बेकों को नियंत्रित करने के लिए भेजा था? राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जगत सिंह को भेजा था। अगला प्रश्न आपका देखिए, दारा शिकोह की पत्नी ने किस रियासत के राजा को अपने बेटे की तरह माना था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नूरपुर। नूरपुर के रियासत के राजा को अपने बेटे की तरह मानती थी, वो दारा शिकोह की पत्नी थी।
आपका अगला प्रश्न है, मुगल सम्राट अकबर ने जहांगीर के रूप में कांगड़ा किसे प्रदान किया था? ठीक है, जागीर के रूप में। मुगल सम्राट अकबर ने जागीर के रूप में जो है कांगड़ा किसे प्रदान कर दिया था? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी बीरबल को मुगल ने जो है अकबर ने जागीर के रूप में दे दिया था कांगड़ा को। अगला प्रश्न आपका है, कांगड़ा के शासक जयचंद को किस मुगल बादशाह ने कैद कर लिया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अकबर। कांगड़ा के शासक जयचंद को किस मुगल बादशाह ने कैद कर लिया था? तो अकबर ने कर लिया था। देखिए आपका अगला प्रश्न है, हिमाचल के किस राजा को औरंगाबाद ने छत्रपति का खिताब दिया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी केहरी सिंह। क्या हो जाएगा? केहरी सिंह हो जाएगा। हिमाचल के किस राजा को औरंग औरंगजेब ने यानी कि औरंगजेब की छत्रपति का खिताब दिया था? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, अगला प्रश्न आपका देखिए, नागरकोट के किले के भीतर किस मुस्लिम शासक ने मस्जिद का निर्माण करवाया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जहांगीर ने। आपका जो अगला प्रश्न है, मुगल सम्राट के मुगल साम्राज्य के विघटन विघटन के बाद जो है किस शासक ने अपने राज्य का विस्तार किया था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राजा घमंड चंद ने। ठीक है, देखिए आपका अगला प्रश्न है, महल मौर्य नामक ऐतिहासिक स्थल जहां राजा संसार चंद्र एवं गोरखों के बीच युद्ध हुआ था कहां पर स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हमीरपुर। क्या हो जाएगा? हमीरपुर में स्थित है। आपका जो अगला प्रश्न है, किसने राजा घमंड चंद को अपने साम्राज्य का आगे विस्तार करने से रोका था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जस्सा सिंह ने रोका था। घमंड चंद को अपने साम्राज्य का विस्तार करने से किसने रोका था? जस्सा सिंह ने। आपका जो अगला प्रश्न है, डलहौजी नामक पर्वतीय पर, पर्वतीय पर्यटन केंद्र निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर हो जाएगा option B option D Himachal Pradesh में। ये जो है पर्यटन केंद्र है, पर्वतीय पर्यटन केंद्र जिसका नाम है डलहौजी। आपका जो अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी नर्मदा नर्मदा नदी। ठीक है, और तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोगों ने पंद्रह इंपॉर्टेंट प्रश्न को किया। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंड्स के साथ भी इसको जरूर शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी दूसरी वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।